बिस्मिल्ला रख्मान रोहीम टापिक फार डिसकेशन इस लोकोमोशन इन प्रोटाक्टिस्टा एंड इन वर्टीब्रेट्स बिसिकली हम सपोर्ट एंड मूवमेंट चैप्टर पढ़ रहे हैं सपोर्ट एंड मूवमेंट का ये लास्ट सेग्मेंट शुरू हो गया है इस लास्ट सेग्मेंट में हम डिफरेंट एनिमल्स के अंदर लोकोमोशन देखेंगे मूवमेंट देखेंगे जिसमें डिफरेंट एनिमल्स शामिल हैं ये दो तरह के एनिमल्स हैं यह जो रेस्ट है जैली फिश जैसे अर्थवम, काक्रोच, स्नेल and स्टार फिश इस रडू अनिमल्स दे बिलांग तो किंग्डम अनिमिलिया अब देखलें जैली फिश जो एक किंग्डम अनिमिलिया का फाइलम नीडेरिया है उससे बिलांग करता है इसी तरीके से अर्थव हम वन बे वन इन तमाम अनिमल्स के अंदर लोको मुशन को स्टड़ी करेंगे हमारे जो फिस्ट अनिमल है वो है यूगलीना सो वी विल सी लोको मुशन इन यूगलीना ये एक यूगलीना की लोको मुशन के लिए मैंने एक स्कीमेटिक डियाग्राम बनाई है बिसिकली प्रोटिस्ट है यूगलीना जो है इसमें क्लोरोफिल भी होता है इसमें नियुकलिस भी है इसका यह स्टिगमा या आइस पार जिसको कहते हैं इस सारे चीज़ें लेकर लोको मोशन के हवाले से दो बहुत important structures इसमें होते हैं एक है जिसमें structure single phlegelum single phlegelum है और दूसरा जो structure है वो contractile myonames है contractile myonames यह दोनों structures मिलकर यूगलीना की movement पैदा करते हैं फस्ट हम discuss कर लेते हैं phlegelum this is single basically basal body से दो originate होते हैं एक rudimentary है reduced है body से बाहर originate ही नहीं होता यह बादी से बाहर protrude out ही नहीं होता जबके दूसरा एक long phlegelum present है एक single thread present है जिसको phlegelum कहते हैं word phlegelum lateral language के है जिसका मतलब होता है whip यह यह विप like structure which is for movement which is for locomotion in the aquatic environment यह यूगलीना के anterior end पर present होते है single phlegelum और यह basically lashes backward and yuglina moves forward यह ऐसे करके चपू की तरह यह backward जा पाता है तो यूगलीना आगे जाता है और जब यह forward आता है तो यूगलीना backward नहीं जाता बिल्कुल चपू आप जिन में लाए तो जैसे हम कश्टी चलाते हुए चपू का यह इसकी बेसल बाड़ी से शुरू होती है और जूँ जूँ टिप की तरफ जाती है तो इसका amplitude भी बढ़ता चला जाता है इसकी velocity भी बढ़ती चली जाती है यह पीछे को ऐसे मायो नीम्स मायो मीन मसल नीम्स थ्रेड्स को कहते हैं means these are the thread-like structures यह मैंने शोग की है थ्रेड-like structures यह animal की lengthwise present है along the length present है longitudinally present है animal के लंबाई के रुख present है यह fine threads है made up of contractile muscle so these are called as contractile myonimes basically यह क्या करते हैं यह भी animals को move करवाते हैं यह यह यूगलीना को move करवाते हैं किस तरह move करवाते हैं यह एक wave of shorter and wider यह नहीं animal जो है यह muscle जब जब contract करते हैं अगले सिरे पे anterior end पे यह जब contract करते हैं तो anterior end short यह जब यह contract करेंगे wave है वो middle portion पे पहुंचेगी और फिर middle से posterior portion पे पहुंचेगी इससे animal turn around करते हैं यह नि contractile myonines animal को turn around करवाते हैं जबके phlegelum जाए इसको forward direction में move कर आता है यह अपने access के किता अगर यह इसका starting point और वह ending कर और आगे से मींडिस्ट्री के से यह एक wave चलेगी यह आगे को forward forward जाएगा इसको कहते है locomotion in yuglena yuglena की इस movement को जिसमें दो structure शामिल है एक phlegelum शामिल है और दूसरा myonines शामिल है contractile myonines शामिल है इसको yuglenite movement कहते है such movement is called as yuglenite movement basically this movement is the characteristic movement of characteristic movement of yuglena this is only found in the yuglena where two structures one of them is one of them is phlegelum and the other one is the contractile myonines these are involved this movement is called as yuglenite movement our next topic is movement in or locomotion in paramecium thank you very